Ankylosing spondylitis एक ऐसी बीमारी है जो आपको पूरी तरह से अपाहिज बना देती है। मेरी बॉडी में इतना पेन होता था कि मैं करवट बदलने से पहले भी सौ बार सोचता था। मान लो जैसे कि आपको किसी ने जंजीर से बांध के डाल दिया है। लेकिन आज हर सुबह मैं ढाई से तीन किलोमीटर जॉगिंग करता हूँ, एक घंटा बैडमिंटन खेलता हूँ और फिर एक घंटा योगा भी करता हूँ। ये सब करने से पहले मुझे अब एक बार भी सोचना नहीं पड़ता। जिस तरह से मैंने अपने आप को ठीक किया है, मेडिकल साइंस के मुताबिक ये पॉसिबल ही नहीं है।
उत्तर प्रदेश के रहने वाला प्रशांत बचपन से ही एक फाइटिंग स्पिरिट वाला अचीवर रहा है। चाहे कुछ भी हो जाए, कभी हार नहीं मानता था।
और इसी स्पिरिट की वजह से वो टाइक्वांडो में ग्रीन बेल्ट चैंपियन था, अपने स्कूल में हेड बॉय और क्लास में टॉपर। जब प्रशांत ने हमसे अपने डिजीज़ और हीलिंग की जर्नी शेयर करी, हमें तो गूज़बम्प्स आ गए। हमने डिसाइड किया कि हमें इमिडिएटली जाकर उसकी स्टोरी डिटेल में शूट करके लोगों से शेयर करनी चाहिए।
जून दो हज़ार सोलह में मेरा इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन हुआ और मैंने पहली बार घर से बाहर अकेले रहना स्टार्ट किया। जब मैं पहली बार कॉलेज आया, मैं बहुत एक्साइटेड था। मैंने सोचा स्टडी, स्पोर्ट्स, डांस सब में अच्छा करूँगा, पर मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि एक मामूली सा बुखार और बदन दर्द मेरे सारे सपने चौपट कर देगा। ऐसी हालत हो गई थी कि शायद ही कोई बोन बची हो जिसमें पेन ना हो। ऐसा लगता था कि मान लो शरीर की एक एक हड्डी किसी ने जंजीर से बांध रखी है। अगर ज़रा सा भी हिलना चाहता तो ऐसा लगता जैसे बेड़ियों का वजन लेकर हिलना है। नीज, एंकल्स, सारे जॉइंट्स पे स्वेलिंग हो गई थी और गलती से भी छींक आ गई तो पूरी बॉडी में शॉक लगता था। छींक ना आए इसलिए मैंने एक ट्रिक सीखी, ऐसे करके अगर हम नाक को पकड़ते हैं और ऐसे हिला लेते हैं तो छींक रुक जाती है। ये करता था मैं। मैं अलग अलग डॉक्टर्स को दिखाता रहा, ऑर्थो, फिजियो वगैरह, हर कोई सेम टेस्ट कराता था। इस चक्कर में मैंने नौ दस बार सी आर पी और ई एस आर करा लिए होंगे। ज़्यादातर रिपोर्ट्स नॉर्मल आते थे, डॉक्टर्स कुछ बता ही नहीं पाते थे और मैं पूछता रह जाता था कि प्रॉब्लम क्या है, किस वजह से हो रहा है। किसी भी डॉक्टर के पास कोई जवाब नहीं था, लेकिन सबके पास तरह तरह की दवाइयाँ थी मेरे लिए। देखते ही देखते इस प्रॉब्लम को शुरू हुए ढाई साल हो गए। कॉलेज का थर्ड ईयर भी शुरू हो गया। मेरे पूरे सेक्शन में मुझे मुश्किल से चार पांच लोग ही जानते होंगे। मेरी बैक झुकी झुकी रहने लगी, लोग मजाक भी उड़ाते थे। यहाँ तक कि मेरे अपनों ने भी मुझसे कहा कि अभी से बुढ़ा हो गया। ये बात मुझे और भी ज़्यादा हर्ट करती थी।
ठीक होने की बात तो सर बहुत दूर थी। मुझे दो साल तक ये भी नहीं पता था कि मेरी मुझे बीमारी क्या है। तीन साल के बाद एक डॉक्टर से मिला मैं, वो रूमेटोलॉजिस्ट हैं, एक स्पेशलिस्ट। तो जब उन्होंने टेस्ट कराए तो उन्होंने मुझे बताया कि आपको ए एस है, Ankylosing Spondylitis. तब तक मैंने नाम भी नहीं सुना था ये होता क्या है, और मैं प्रोनाउंस भी नहीं कर पाया, तो ये तब जाके मुझे पता चला।
Ankylosing Spondylitis होते हुए भी उसने एक बहुत बड़ी टेक कंपनी में जॉब हासिल करी, लेकिन जब कंडीशन बहुत बुरी हो गई तब उसको अपनी जॉब को जाने देना पड़ा।
धीरे धीरे मेरी कंडीशन और बिगड़ती गई। मुझे उठाकर हॉस्पिटल ले गए, वहाँ पेन किलर्स की ड्रिप चढ़ाई, तब जाकर मुझे कुछ आराम मिला। डिस्चार्ज होकर जब घर वापस ले आए, घर पे भी ड्रिप्स ही चढ़ा रहे थे डेली, तब भी कम्प्लीटली बेड पर ही था। शुरू में चार चार दिन तक वॉशरूम नहीं गया, रोक के रखता था ताकि कम से कम पेन सहना पड़े।
फिर भी प्रशांत हार मानने वालों में से नहीं था। उसको हर जगह मुश्किलें फेस करनी पड़ी, लेकिन उसने उम्मीद नहीं छोड़ी।
मेरी ये कंडीशन मेरे लिए एक्सेप्टेबल नहीं थी। मैं घर वालों को सपोर्ट करना चाहता था, लेकिन यहाँ तो मेरे कपड़े तक वही चेंज कर रहे थे। अंदर से एक आवाज़ आती थी कि मैं हार तो नहीं मानूंगा। तो बेड पे लेटे लेटे ही मैं यूट्यूब पे वीडियोस देखने लगा कि कोई और सोल्यूशन मिल जाए शायद। फिर मुझे एक लड़की का वीडियो दिखा जो मेरी तरह ही चल फिर नहीं पाती थी और आज वो दौड़ पा रही हैं, तो मैंने उनसे बहुत रिलेट किया। फिर मैंने देखा कि ये वीडियो Satvic Movement करके एक चैनल है, उनकी वीडियो है, तो मैंने उनकी और वीडियोस देखनी शुरू की। वीडियोस को बार बार देखने के बाद, बहुत सोचने के बाद मुझे लगा कि उनकी नॉलेज और उनका लॉजिक बिल्कुल सही है। बॉडी में टॉक्सिन्स ही रूट कॉज हैं किसी भी डिजीज़ का। ठीक होना है तो शरीर के अंदर से सफाई करनी ही होगी। मुझे बस ठीक होना था और मैं कुछ भी करने के लिए तैयार था। पर सवाल ये था कि शुरू कैसे करूं? मैं तो बेड से उठ भी नहीं पा रहा हूँ, तो मैं कर क्या सकता हूँ? ना मैं एक्सरसाइज कर सकता हूँ, ना मैं जूस बना सकता हूँ। तो मैंने सबसे पहले सिक्सटीन आवर फास्टिंग ट्राई की, जिसको करने के लिए कुछ करना ही नहीं है, बस हर शाम से अगली सुबह तक कुछ खाना ही नहीं है। सिंपल। मम्मी को बोला सात बजे तक डिनर दे दो, फिर ग्यारह बजे तक कुछ खाना ही नहीं है। लेकिन रात को समझ आया ये इतना आसान नहीं है। मुझे आदत थी रात को कुछ ना कुछ खाने की, दूध पीकर सोने की। मुझे रात रात भर खाने के ख्याल आने लगे, रात रात भर फूड वीडियोस देखने लगा। मैंने सोचा गलत रास्ते आ गए, ये तो नहीं हो पाएगा। लेकिन मैंने ठान लिया, अगर मुझे ठीक होना है, अपने पेन को पूरी तरह से ख़त्म करना है, तो मुझे अपनी आदतों को बदलना होगा।
एक हफ्ते बाद मैंने कुछ नोटिस किया। तीन साल में पहली बार मेरा पेन कम हुआ। अब मुझे बाकी के स्टेप्स फॉलो करने के लिए मोटिवेशन मिला। तो मैंने सुबह की चाय और बिस्कुट हटाकर पेठे का जूस पीना शुरू किया। ब्रेकफास्ट में फ्रूट्स खाने शुरू किए। मुझे डॉक्टर्स ने बताया था कि कुछ फ्रूट्स बॉडी के लिए ठंडे होते हैं और सुबह सुबह नहीं लेने चाहिए। पहले डर लगता था कि केले ठंडे होंगे, संतरे ठंडे होंगे, अमरूद से भी डर लगता था। कितनी अजीब बात है ना, मैं नेचर से मिलने वाली चीज़ों से डरता था और सोचता था कि चाय और पैकेट में मिलने वाले बिस्किट मेरे लिए अच्छे होंगे। मैंने डिसाइड किया कि अब से किसी भी शॉप पे जाकर कोई भी पैकेट वाली चीज़ नहीं लेनी, मतलब नहीं लेनी। लाइफस्टाइल फॉलो करते करते मैं बार बार वीडियोस देखता रहता था जिनसे मेरे कॉन्सेप्ट्स क्लियर होते जाएं। तो मैंने जो ऑनलाइन Workshop होती है वो भी अटेंड की, जिससे मुझे और ज़्यादा डेप्थ में नॉलेज मिली। फिर मैंने एक एक करके और स्टेप्स भी फॉलो किए। अभी मैं एनिमा और सनबेदिंग भी रेगुलरली कर पा रहा था। जैसे जैसे मैं इस लाइफस्टाइल को अपनाता गया, बिना पेन के उठ पा रहा था, बैठ पा रहा था, झुक भी पा रहा था। अब मैं खुल के छींक पा रहा था और मैंने महसूस किया कि छींकने के बाद कितना अच्छा लगता है। आज मैं डेली आसानी से दो तीन किलोमीटर तक दौड़ लेता हूँ, एक घंटे बैडमिंटन खेल लेता हूँ और फिर एक घंटे योगा भी करता हूँ।
बस इतना ही नहीं, जो प्रशांत सब लोगों से दूर रहता था, जो प्रशांत लोगों से बात करने में भी शर्माता था, आज वही प्रशांत लोगों को इंस्पायर कर रहा है।
प्रशांत ने एक फोर ए एम क्लब शुरू किया है जिसमें बहुत सारे लोग मिलकर एक साथ हेल्दी लाइफस्टाइल जीते हैं।
जब मैं रोज़ रोज़ दौड़ने लगा तभी पड़ोस के एक लड़के ने मुझे ज्वाइन किया। और आज हमारा एक बहुत अच्छा ग्रुप बन गया। अब ऐसा होता है कि हर सुबह चार बजे व्हाट्सएप पे गुड मॉर्निंग करते हैं, किसी का रिप्लाई नहीं आया तो उठाते हैं कि भैया चलना नहीं है क्या?
क्यों भैया, चलना नहीं है आज?
हाँ हाँ बस आ रहा हूँ। अपनी जर्नी को शेयर करने के लिए मैंने अपना एक यूट्यूब चैनल बनाया है। मेरे जैसे और कितने लोग होंगे जो शायद इस प्रॉब्लम से आज हार मानने वाले हैं। मैं चाहता हूँ एटलीस्ट मेरा एक्सपीरियंस उन तक पहुँचे। अब तो मैं सात्विक तरीके से कुकिंग भी करने लगा हूँ और उन सब की रेसिपी वीडियोस भी मैं शेयर करता हूँ। तो अभी मैंने भिंडी को डाल दिया है, अभी ढक के रख देंगे और बीस मिनट के बाद इसको चेक कर लेंगे। तो आज हम बनाएंगे खीरे की रोटी, तो उसको तब तक हम मार लेते हैं, तब तक ये कुक भी हो जाएगी, तो हमारा टाइम भी सेव हो जाएगा और अच्छे से कुक भी हो जाएगी। मुझ में एक और चीज़ बदली है जो काफ़ी अंदरूनी है।
मैं सोचता हूँ भगवान ने अगर ये डिजीज़ और ये दर्द मुझे दिया है तो फाइटिंग स्पिरिट भी उन्होंने ही दी है। इसका कोई ना कोई कारण तो ज़रूर होगा, ऐसा मुझे लगता है। अब मुझे सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए कोई जॉब या काम नहीं करना। अब मैं कुछ ऐसा करना चाहता हूँ जिससे सोसाइटी में एक अच्छा बदलाव आए। मेरे लिए तीन साल की बीमारी शायद कुछ सिखाने के लिए मेरी लाइफ में आई थी। इतने पेन के बावजूद भी मेरी लाइफ एक पॉजिटिव डायरेक्शन की तरफ गई। ये नॉर्मल कॉलेज या जॉब से मैं नहीं सीख पाता।
सो, Prashant, जब हम आपसे लास्ट मिले थे उसको चार महीने हो चुके हैं। हम आपसे जानना चाहते हैं कि आप कैसा कर रहे हो अब, क्या आपकी डिजीज़ अभी भी एकदम ठीक है, क्या आप अभी मेडिसिन ले रहे हो, कैसा चल रहा है सब कुछ?
तो नहीं मैम, मैं बिल्कुल भी कोई मेडिसिन नहीं ले रहा हूँ अभी। मुझे लगभग दो से तीन वीक हो चुके हैं मेडिसिन को कम्प्लीटली कट ऑफ करके। तो अभी मैं कम्प्लीटली फाइन हूँ, कोई मेडिसिन नहीं, सब कुछ नॉर्मल है। और मेरा वेट काफ़ी लॉस हो गया था, तो वो थोड़ा एक इशू था। और फिर वेट ट्रेनिंग को मैंने ऐड किया अपने रूटीन में, जिसकी वजह से अभी मैंने दो केजी वेट को गेन भी किया है लगभग, वो भी विद इन टू वीक्स।
और जब आप ये वेट गेन कर रहे थे तो जो भी आपके सिम्टम्स थे, जॉइंट पेन्स वगैरह, वो सारे कुछ भी दोबारा आए?
नहीं सर, जॉइंट पेन्स वगैरह कुछ नहीं था। वो जो दो दिन बाद पेन भी हुआ था सर, उसमें भी एक अलग खुशी थी कि ये पेन मुझे वापस हुआ, जो मसल्स का पेन होता है, जो ग्रोथ वाला पेन होता है, और बहुत अच्छा लगा सर।
हमें पता है इजी नहीं होता शूट करना, एक चीज़ कभी-कभी बार-बार आपको रिपीट करनी पड़ती है, अलग-अलग बैकग्राउंड्स में, अलग-अलग सेटिंग्स में अपने शॉट्स लेने पड़ते हैं। इस पूरे शूट के दौरान कैसा लगा? How was the whole shooting process for you?
Shooting process बिल्कुल मेरे लिए एक बिल्कुल नया एक्सपीरियंस था, क्योंकि मैं जहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ वो एक बहुत ही छोटा एरिया है, मैं विलेज से बिलोंग करता हूँ और सभी के लिए एक नया एक्सपीरियंस था। और कैमरास का होना, इतने सारे लोगों के सामने शूट करना, और बहुत ही अलग था मेरे लिए और बहुत अच्छा लगा।
जब ये वीडियो हम बाकी लोगों तक पहुंचाएंगे, Prashant, what is your wish कि उन तक ये क्या पहुंचे, क्या मैसेज पहुंचे?
सर अ, मैं बस यही कहना चाहूँगा कि मैंने एक ही चीज़ सोची थी कि हार नहीं माननी, क्योंकि आप सोच नहीं सकते शायद कि मैं किस कंडीशन से खड़ा हूँ वापस। जब मैं वो याद करता हूँ मैं शायद फिर से रो दूंगा, लेकिन मैं हर बार जहां भी जाता था इसी होप से जाता था कि शायद अब ठीक हो जाऊंगा, अब ठीक हो जाऊंगा। तो कहीं ना कहीं से रास्ते खुले, वीडियोस देखता था तो पता नहीं था कि आपका वीडियो भी मिलेगा। ये सब मैंने किया, बट मुझे रिजल्ट्स नहीं मिले। वन मंथ हो गया, वन एंड हाफ मंथ हो गया, मुझे रिजल्ट्स नहीं मिले, तो मैं थोड़ा सा डिप्रेस होने लगा कि यार इससे भी कुछ नहीं हो रहा। बट वहीं मैंने सोचा कि मैं नौ नौ महीने तक मेडिसिन खा सकता हूँ, दस महीने तक कोर्स कर सकता हूँ कि आयुर्वेदिक का ये कोर्स किया, वो कोर्स किया या जो भी है। तो मैंने इतने लॉन्ग टर्म तक मेडिसिन ले ली थी, तो अभी मुझे विश्वास था कि नहीं, अभी एक महीने नहीं, एक महीने में नहीं रुकना है, दो महीने में भी नहीं रुकना है, एटलीस्ट सिक्स मंथ में दूंगा। नहीं होता है कुछ, वो बाद में देखेंगे। जहां मैं नौ महीने दे चुका हूँ, इसे सिक्स मंथ दे सकता हूँ। और शायद वो चीजें भी मेरे साथ इसीलिए हुई कि आज मैं यहाँ पर हार ना मान जाऊँ एक महीने में ही, कि इस चीज को फॉलो करूँ, एक महीने में ना हो तो मैं हार मान जाऊँ। तो मैं यही सोचता हूँ अब भी जो भी मेरे साथ पहले हुआ उस सब से मुझे कुछ ना कुछ वो सिखाना चाहते थे, वो मैंने सीखा और आज शायद मुझे ये रास्ते मिले और मैं उस पर चल पाया। तो thank you so much आप सभी के लिए, दिल से।
Thank you Prashant.
Thank you Prashant.